चलिए आज हम बनाएंगे बेसन के laddu और सबसे आसान तरीके से Bina ghi ke बनाएंगे और बहुत टेस्टी और दानेदार बनता है। ये लड्डू हर कोई भी बना सकता है। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। चलिए बेसन के laddu बनाना शुरू करते हैं। दो कप यहाँ पे मैं बाउल में बेसन ले ली हूँ। आधा चम्मच इसमें हम तेल डाल देते हैं। ये तेल रिफाइन तेल है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। दो चम्मच इसमें हम दूध डाल देते हैं। दूध ये भैंस का दूध है और ये उबला हुआ दूध है और दूध अच्छे से ठंडा हो गया है। दूध को भी मैं दो चम्मच डाली हूँ बेसन में, अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। ये देखिए बेसन मुट्ठी बनने लगा है। अब एक छन्नी ले लेते हैं। छन्नी में थोड़ा थोड़ा बेसन डाल के हम इस तरह चाल लेते हैं। ये देखिए मैं सभी बेसन को चाल ली हूँ और बेसन में जो थोड़ा सा दरदरा था ना वो निकल गया है। ये देखिए बेसन दोस्तों चलने से बहुत अच्छी लड्डू बनती है और दानेदार बनता है। और ये देखिए बेसन दानेदार हो गया है, सॉफ्ट हो गया है। तो मेरे तरीके से इस तरह बेसन के laddu बनाए ना बहुत टेस्टी बनता है। बेसन तो हो गया है तैयार। अब हम कढ़ाई में एक कप तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया है। और जो मैं बेसन चाल के रखी थी ना वो बेसन डाल देते हैं। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और इसे दोस्तों सिर्फ आपको चलाते रहना है, चलाते रहना है। इसी तरह दो से ढाई मिनट तक के इसे चलाते हुए पकाना है। ये देखिए झाग होने लगा है। अब ये देखिए झाग भी कम हो गया है। तो अब हम इस टाइम पे पानी का छींटा मारेंगे। तो यहाँ पे मैं हाथ में इस तरह पानी लेकर ही छींटा मार रही हूँ। दो बार मैं बेसन में पानी का छींटा मारी हूँ। अब ये देखिए इसे दोस्तों इस तरह पकाना है। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है ना। तो ये दोस्तों दो से ढाई मिनट लगता है तेल में पकाते हुए। तो ये देखिए बेसन एकदम perfect पक गया है, बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो बेसन को हम बड़े से प्लेट में निकाल लेते हैं। ऐसे हम इस तरह चलाते हुए ठंडा कर लेते हैं। और दोस्तों जब बेसन ठंडा हो जाता है ना तो इसका देखिए कलर कितना अच्छा आ गया है। तो यह ठंडा हो गया, सिर्फ हल्का गर्म है। आप इसमें हाथ भी लगाकर चेक कर सकते हैं, हल्का गर्म है। पिसे हुए इसमें शक्कर डाल देते हैं मीठे के हिसाब से, अच्छे से मिक्स कर देते हैं। दोस्तों चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। इसी कप से मैं दो कप पिसे हुए शक्कर ले ली हूँ। मीठे के हिसाब से थोड़ा सा मैं मीठा ज़्यादा रखी हूँ और अच्छे से शक्कर को मैं मिक्स कर दी हूँ। लास्ट में कुटी हुई इलायची डाल देते हैं, इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
अब चलिए दोस्तों, इसका हम लड्डू भी बना लेते हैं। तो आप चाहे इसका लड्डू बनाएं या पेड़ा बनाएं, टेस्ट तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब Bina ghi ke laddu बनाएं, raksha Bandhan में एंजॉय करें। अब ये लड्डू दोस्तों हर कोई बना सकता है, बहुत आसान तरीके से बनता है। तो लीजिए दोस्तों, यहाँ पर मैं सभी लड्डू भी बना ली हूँ, पिस्ते से गार्निश कर दी हूँ। तो मेरे तरीके से इस तरह raksha Bandhan में besan ka laddu बनाकर खाएं। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। इसी तरह नई नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय दोस्तों। और चलिए आपको मैं एक तोड़ के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट और दानेदार बनता है। सच में दोस्तों, मुंह में ही जाते ये घुल जाता है, इतना ये टेस्टी बेसन के laddu बनकर तैयार होता है। बाय दोस्तों।